My dear friends, how are you? Today I will clear you conjunction of class 4 in this video. Conjunction क्या होते हैं? जो दो वर्ड्स या दो सेंटेंसेज को आपस में जोड़ते हैं, जैसे इसमें एंड और but so because since yet इनका यूज करते हैं। एंड मीन्स और और मीन्स जब चॉइस होती है तो और का यूज करते हैं। बट जब एक क्वालिटी अच्छी और एक उससे अपोजिट हो तो बट का यूज करते हैं। सो मीन इसलिए, because means क्योंकि, सिंस यट फिर भी। ओके, आइए अब एक्सरसाइज करते हैं। Let us revise. Either Mister Mehta और मिस्टर ओबराय फिर टेक द इंटरव्यू. या तो मिस्टर मेहता इंटरव्यू लेंगे या मिस्टर ओबराय इंटरव्यू लेंगे। अब इसमें से चॉइस दे दी गई है। जब चॉइस की बात आती है तो हमें और का यूज करना होता है। वैसे भी आइदर के साथ हम और का यूज करते हैं। आइदर मिस्टर मेहता या फिर मिस्टर ओबराय will will आया तो गे, गे में हिंदी जाएगी, will take the interview, interview लेंगे। Our second sentence is did Ankit win the match और रवि। अब यहाँ भी चॉइस दी गई, या तो अंकित मैच जीतेगा या फिर रवि जीतेगा। तो जब चॉइस की बात होती है, आप रोटी लोगे या चाय लोगे, टी लोगे या कॉफ़ी लोगे, मतलब जब चॉइस की बात आती है तो हम और का यूज करते हैं। या तो अंकित मैच जीतेगा या रवि जीतेगा, तो और यूज होगा। Mrs Malini teach both English and history. अब जो मिसिज मालिनी है वो हमें इंग्लिश और हिस्ट्री दोनों सब्जेक्ट पढ़ाती है। जब बोथ आता है हमारे सेंटेंस में तो अब हमें एंड का यूज करना होता है। बोथ के साथ हमेशा एंड यूज होता है। जो मिसिज मालिनी हमारे अध्यापिका है वो हमें इंग्लिश और हिस्ट्री दोनों सब्जेक्ट विषय पढ़ाती हैं। Our fourth sentence is the television and radio are working. जो टेलीविजन है और रेडियो है वो दोनों वर्किंग कर रहे हैं। अब यहाँ पर एंड के द्वारा इनको, और वैसे भी यहाँ आर आया है, आर कब आता है जो दो सेंटेंस आपस में जुड़े हों, रेडियो टेलीविजन और रेडियो दोनों वर्किंग कर रहे हैं। आगे देखिए fifth sentence, Mrs Rukhsar is sad. Mrs जो रुखसार वो सैड है because her children were away, क्योंकि उनके बच्चे दूर चले गए। अब इसका कारण दिया गया कि वो उदास है, क्यों उदास है? क्योंकि उनके बच्चे दूर गए हैं, तो because आएगा। He turn and toss the ball at the batsman. वह मुड़ा और उसने गेंद को बल्लेबाज की तरफ उछाला। वह मुड़ा और if is it your birthday, आज आपका बर्थडे है, क्या आज आपका बर्थडे है? या your parents wedding anniversary today, क्या आपके पेरेंट्स की वेडिंग एनिवर्सरी है या फिर आपका बर्थडे है? इसने क्वेश्चनिंग की गई, क्या आज आपका बर्थडे है या आपके पेरेंट्स की वेडिंग एनिवर्सरी है? आज आपके घर में कौन सा फेस्टिवल है? मैनी पीपल वर हुटिंग, कुछ लोग हुटिंग कर रहे थे, मैं बहुत सारे लोग हुटिंग कर रहे थे। So they show was a flop, क्योंकि वो जो शो था, कार्यक्रम था, वो फ्लॉप हो चुका था।
He is not well, वह वेल नहीं है। So he did not come to school, इसलिए स्कूल नहीं आ सकता। अब कारण दिया गया है कि वो स्कूल नहीं आ सकता क्योंकि वो अच्छा ठीक नहीं है। He is underweight and healthy, उसका जो वेट है वो कम है और वो स्वस्थ है। एक इंसान की टू क्वालिटीज है, उसका जो वेट है वो कम है और वो स्वस्थ है। पेज देखिए, the food was neither tasty nor healthy, जो फूड है वो ना तो टेस्टी है और ना ही हेल्दी है, मतलब ना ही वो अच्छा है और ना ही वो टेस्टी है। तो नाइदर के साथ हम नोर का यूज करेंगे। The building is so high, जो बिल्डिंग है वो बहुत ही ऊंची है। That nobody wants to climb its stairs, कोई भी इसकी सीढ़ियाँ नहीं चढ़ सकता, मतलब कोई भी इसकी सीढ़ियाँ नहीं चढ़ना चाहता। वांट्स आया है तो चाहता है, कोई भी इसकी सीढ़ियाँ नहीं चढ़ना चाहता। Building is so high, building बहुत ही ऊंची है और कोई भी इसकी सीढ़ियाँ नहीं चढ़ना चाहता। Before I finished my paper the bell the alarm bell had rung, मेरा पेपर फिनिश होने से पहले ही अलार्म बेल बज चुकी थी। Buddha taught that desire lead to sorrow, Buddha ने हमें सिखाया कि जो इच्छाएं हैं वो दुख की तरफ लेकर जाते हैं। अगर हम किसी इच्छा की वो इच्छा चा, कोई किसी चीज़ की इच्छा चाहते हैं वो हमें दुख की ओर लेके जाते हैं। अगर हमारी इच्छा कोई पूरी नहीं होती तो वो हमें दुख देती है। The postman found it difficult to deliver the letter as handwriting was not readable. जो पोस्टमैन है वो इस लेटर को डिलीवर करने में काफ़ी डिफिकल्ट हुई, काफ़ी कठिनाई हुई, क्योंकि जो हैंड राइटिंग थी वो रीडेबल नहीं थी, क्योंकि जो उसकी हैंड राइटिंग थी, सेंडर्स की हैंड राइटिंग थी वो रीडेबल नहीं थी। आइदर रोहन और Fatima will complete this race, या तो रोहन या फिर फातिमा इस रेस को कंप्लीट करेंगे। जब चॉइस आती है तो हम आइदर और का यूज करते हैं। Navid is neither sick nor sad, Navid ना तो बीमार है और ना ही उदास है। जब ना ही का सेंटेंस आता है तो हम नाइदर और नोर का यूज करते हैं। I don't know, मैं नहीं जानता, what whether she will come or not, मैं नहीं जानता कि वो कहाँ से आएगी या नहीं। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, because I eat two pizzas I was hungry. हमें इसमें कंजक्शन यूज करके इसको दोबारा से लिखना है, इसको प्रॉपर वे से लिखना। I ate two two pizzas because I was hungry, इस सेंटेंस को हमें दोबारा लिखना है सेंटेंस का प्रॉपर यूज करके। आगे है but poor Vinod is honest, Vinod is poor but honest, Vinod गरीब है फिर भी ईमानदार है। Our third sentence is he fell off the stairs hurt his leg and he fell off the stairs and hurt his leg, वो सीढ़ियों से गिर गया और उसकी लेग टूट गई, मतलब चोट लग गई। Next sentence is her English is good, her Hindi is bad but her English is good but her Hindi is bad. अब इसकी एक चीज अच्छी है और एक चीज बुरी है, तो यहाँ हम बट का यूज करेंगे। Her English is good but her Hindi is bad. Because she was crying she lost her pet. She was crying because she lost her pet. वह रो रही है क्योंकि उसने अपना पेट खो दिया है। He was so hungry he shouted at him. He was angry so he shouted at him. वह गुस्सा है इसलिए वह उसके ऊपर चिल्ला रही है। The river dried there were no rains because the river dried, river सूख चुकी है because there were no rains, क्योंकि वहां पर बारिश नहीं हुई इसलिए रिवर सूख चुकी है। तो आगे next sentence is so I will help him, he is my friend. मैं उसकी हेल्प करूंगा क्योंकि वो मेरा फ्रेंड है। He is my friend so I will help him, वो मेरा दोस्त है इसलिए मैं उसकी हेल्प करूंगा। इस, इसलिए कि हम इस, इसलिए के लिए हम सो, इस सो का यूज करेंगे। Would you like to have tea और हैव और coffee tea. Would you like to have coffee और या और टी। तुम कॉफी पसंद करोगे या टी पसंद करोगे? चॉइस है, एक प्रार्थना की गई है कि तुम टी पसंद करोगे या कॉफी पसंद करोगे। As I are best and friend, he and I are best friends. He and I, वह और मैं एक अच्छे दोस्त हैं। Okay, have a nice day.